So guys good morning, welcome back to my channel. और अभी मैं हो गई हूँ रेडी और बस फंक्शंस कुछ स्टार्ट हो रहे हैं, लाइक जो भात वात पहनाया जाता है ना वो सारे। तो अभी मैं रेडी हो गई हूँ, मैंने सिंपल सा ये सूट पहन लिया है क्योंकि वैसे ही शाम को फिर हैवी भी कपड़े पहन के थक जाते हैं। तो अभी बस ये सूट डाला हुआ है और शाम को फिर चेंज कर लेंगे थोड़ी देर में जब कोई फंक्शन होगा, थोड़ी देर तो एटलीस्ट रिलैक्स मिले। तो सर पे ले लेती हूँ बिकॉज़ यहाँ पे सब लोग ससुराल साइड से हैं, दैट्स वाई. तो ओढ़ लिया और मैं रेडी। तो अब मैं निकलती हूँ, मम्मी लोग के रूम में पहुँचती हूँ। एक सेकेंड, आपको पूरा लुक दिखा हुआ है इसमें। तो बस ये सिंपल सा मैंने सूट डाला हुआ है, देख सकते हो। और मैं रेडी हो चुकी हूँ, मैं जा रही हूँ। तो चलो अब जो भी फंक्शन होंगे ना तो उसमें मिलते हैं। बैक की करते हैं चिप क्लोज, बढ़ते हैं मम्मी के रूम की तरफ। इसकी चाबी ये रही। क्या देख रहे हो आरुष? गेम खेल रहे हो?
गेम खेल रहा हूँ ऐसे
कौन सा?
स्टिक मैन। और हम लोग जा रहे किधर?
कहाँ जा रहे हैं?
मंदिर।
<laughs> नहीं, मंदिर नहीं जा रहे अभी हम लोग, पूजा वो करने जा रहे हैं, फंक्शन अटेंड करने।
मंदिर देखते हैं आपको? पूजा करने के बाद मंदिर जा रहे हैं।
नहीं नहीं, मंदिर फिर बाद में जाएंगे अभी हम लोग।
ओ माय गॉड, अब क्या करेंगे?
My God, thank you सोना बचाने के लिए।
मम्मा तो गिर जाएंगी अब। ओ please help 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 to mamma, help to mamma.
My God, my God, बस बस सोना बस।
ये देखो।
My गॉड, ये दादू बहुत डेंजरस था बट एडवेंचरस भी था मेरे लिए तो।
हाँ, वेरी गुड, वेरी नाइस। हाँ हाँ हाँ, डेंजरस था, एडवेंचरस है लेकिन यस।
अरे भैया स्टाइल चल। सो गाइज अभी यहाँ पे स्टार्ट हो गई है जो भात पहनाने उनके हमारे रस्म होती है वो मतलब भात पहनाया जाता है और ये भाई लोग लेके आते हैं। तो बस यहाँ पे बुआ जी, फूफा जी और भी लोग हैं, उन लोगों को पहनाया जाएगा। तो बस मैं मैंने पहले भी बोला था गाइस, जो मेरे को छोटी छोटी सी क्लिप्स मिलेंगी मैं वही आप लोगों के साथ शेयर कर पाऊँगी। और आई थिंक ये सब क्या ही रस्म होती है किसी, लेकिन हाँ अपने अपने यहाँ बोलने का तरीका हो सकता है, किसी के यहाँ कुछ बोला जाता हो, किसी के यहाँ कुछ बोला जाता हो। तो ये मतलब शादी के एक दिन पहले मतलब मंडप के नीचे वहीं पर लाके भाई किस मतलब लड़के की शादी में तो कभी-कभी जब निकासी वगैरह होती है ना उसी टाइम पे कर देते हैं। तो ये सारी रस्में आ, मतलब काफ़ी अच्छी होती हैं, मतलब यही सारे रीति रिवाज होते हैं जो हमें शादी में इंगेज करते हैं। नहीं तो जाके डायरेक्ट शादी भी हो सकती है, बट हाँ कुछ चीज़ें होती हैं जिसमें हम लोग इन सब चीज़ों को करते करते मतलब कब यूं ही दो से तीन दिन, पाँच पाँच दिन बीत जाते हैं। शादी की छोटी छोटी सी रस्में चलती रहती है जिसको हम सब बहुत एंजॉय करते हैं। तो यहाँ पे बुआ फूफा जी को पापा ने पहना दिया और इधर फिर ये वाली जो बुआ जी की ननद है उनको पहनाया जाएगा। बाकी लोग जो थे मतलब सबके लिए कपड़े जो भी थे लाए थे हम लोग तो सबके रखे हुए हैं, मतलब दे देंगे बस, क्योंकि हम लोग होटल में स्टे किए हुए हैं तो फिर वहाँ पे अभी सारे गेस्ट लोग जो आने हैं वो नहीं आए हैं, मतलब वो मैक्सिमम लोग शादी वाले दिन ही आ रहे हैं। हाँ, बस जो हम लोग बहुत क्लोज लोग हैं अपने घर के, बस वही लोग जाके वहाँ पे अभी स्टे किए हुए हैं, बाकी सब लोग शादी वाले दिन ही उसी दिन आएंगे मतलब, और कोई ज़्यादा लोग नहीं है यहाँ पे। तो ये रस्म मतलब भाई पहनाता है हमारे यहाँ भात, तो बड़ी अच्छी सी <laughs> होती है। तो गाइस, और आप लोगों के साथ मैं वीडियोज़ ऐसे ही शेयर करती रहूँगी, और आप लोग प्लीज़ चैनल पे फर्स्ट टाइम आ रहे हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करो, सपोर्ट करो, साथ दो और यूं ही अपना प्यार बनाए रखो। सो फाइनली अभी शाम का यहाँ पे engagement होने जा रही है। Engagement भी एक दिन पहले रखी थी, तो अभी आज engagement है, कल शादी, मतलब इस तरीके से है। तो सब लोग तैयार होके आ गए। और मेरा गाइस लुक बताइएगा कैसा लग रहा है और मैं कैसी लग रही हूँ बताइएगा। ये साड़ी मैंने आज के पाँच साल पहले ली थी यार, पहनने का मौका आज मिला है। मतलब मैं मैंने करवा चौथ पे मुझे दिलाई थी मम्मी ने, पाँच छः साल छः साल तो हो ही गए, कानपुर से ली थी राजरतन से मैंने ये साड़ी, और इसको आज पहन रही हूँ, इतने <laughs> साल से रखी हुई थी, मतलब सोचते थे सोचते थे हो नहीं पाता था। तो आप फाइनली देखिए यहाँ के नज़ारे, कुछ इस तरीके का लोकेशन था, व्यू था, मतलब आप देख सकते हैं ये पूल है, उसके आसपास सराउंडिंग्स में टेबल वगैरह लगी हुई हैं, डेकोरेशन है, बहुत ही पीसफुल जगह है, बहुत ही शांति वाली जगह है और रामचंद्र जी की जगह है बेसिकली, मतलब ओरछा में रामचंद्र जी आए थे, तो यहाँ पे बहुत ही सुंदर सी है, टूरिस्ट प्लेस भी है। और जिस रिजॉर्ट में हम लोग हैं, मतलब ये आप ही लगा लो कि यहाँ पे फॉरेनर्स वगैरह, मतलब I think बहुत कम लोगों को पता होगा, मुझे भी नहीं पता था कि ओरछा सच में इतनी बड़ी प्लेस है। हमारे जबकि पास होते हुए हमको नहीं पता था कि यहाँ पे इतना सब कुछ अच्छा है, और कभी मतलब इसका नाम जिक्र ही नहीं करते थे, बट यहाँ आके सीरियसली पता चला कि तो सीरियसली बहुत अच्छी जगह है। और ये सब लोग, कुछ लोग आ चुके हैं, तो पापा ने एक छोटा सा वीडियो क्लिप शूट किया है जो कि पापा ने शेयर किया था मुझे, तो बस मैं वो आप लोगों के साथ दिखा रही हूँ। मम्मी है, चाची जी हैं, और ये चाची के साइड में मैं बैठी हुई हूँ। सो, आप लोग कमेंट करके प्लीज़ मेरा लुक ज़रूर बताइएगा एक बार कि मैं कैसी <laughs> लग रही हूँ। और मतलब पहनने तो पहनना तो मुझे लहंगा था, मैं लहंगा लेके भी गई थी, फिर मेरे को लगा नहीं यार बहुत हैवी हो जाएगा, तो मैंने नहीं पहना, मैंने साड़ी पहन ली। तो बट अच्छी लग रही थी साड़ी भी, सिंपल सा, मतलब बहुत अच्छा सा आ रहा था। अभी थोड़ा सा लाइट का है, कुछ कैमरे का है, तो आप समझ सकते हैं इतना प्रॉपर नहीं विजिबल, बट जो आप नेचुरल में ये साड़ी बहुत सुंदर लग रही थी। और सिंपल सा जो लुक मैंने क्रिएट किया था, और ये जो मैंने हेयर्स मतलब जो किए थे ना, इस तरह से मैंने engagement में भी किया हुआ था, वो मैंने मुझे याद आया तो मैंने कहा यार क्यों ना मैं वही फिर से यूज़ करूं, और मैंने engagement <laughs> मेरी engagement में मैंने इसी तरह से हेयर्स कर रखे थे और मैंने फिर वही किया। और यहाँ पे engagement स्टार्ट हो चुकी है और फाइनली मतलब हो गई <laughs> engagement. तो हम लोग तो मतलब पापा वीडियो शूट कर रहे थे, मैंने तो कैमरा नहीं उठाया क्योंकि अच्छा भी नहीं लगता इतना टाइम ताम झाम तैयार होने के बाद। मुझसे तो नहीं हो पाता है कि मैं बीच भरी महफिल में जाके इस तरह से वीडियो शूट करूँ। तो ये छोटी छोटी सी क्लिप्स हैं जो मुझे मिली हैं इधर उधर से, तो मैंने सोचा मैं मैंने बोला ना मैं आप लोगों के साथ शेयर ज़रूर करूँगी सारी चीज़ों को, तो जितना हो पा रहा है मैं उतना शेयर करने की कोशिश कर रही हूँ। एंड होप आप लोग भी इंजॉय कर रहे होंगे इन चीज़ों को। और ये हमारी फैमिली है छोटी सी, मतलब जो हमारा परिवार है बेसिकली हमारी रियल बुआ जी है, मतलब बुआ सास है, उनकी बेटी की है। तो फिर उसके नेक्स्ट मॉर्निंग हम लोग नर्मदा रिवर फ्रंट यहाँ पे बोटिंग वगैरह रिवर राफ्टिंग होती है। तो आज शादी का ही दिन है, तो बट नेक्स्ट डे हम लोग यहाँ पे पहुँच गए हैं रिवर राफ्टिंग। और रिवर राफ्टिंग का जो वीडियो है वो पापा जी के फ़ोन में राठौर जी किसी ने शूट किया, बट मुझे नहीं पता वो वीडियो कहाँ है। तो जो भी है हम लोग ने यहाँ रिवर राफ्टिंग वगैरह मॉर्निंग के सेवन ओ क्लॉक हम लोग यहाँ पे पहुँच चुके थे, उगते हुए सूरज और वो पानी में वो किरणें और उसके आसपास <laughs> ये फोर्ट बने हुए हैं। बहुत ही उम्दा प्लेस है, सीरियसली बहुत मज़ा आ गया था, बहुत सुकून भरी। हाँ बताओ बेटा। तो चलो, और हम यहीं पे आप लोगों से वीडियो का एंड करते हैं, विदा लेते हैं। और इसके बाद हल्दी का फंक्शन है और भी फंक्शन है, उनके वीडियोस जैसे मेरे पास तक आते हैं मैं आप लोगों के साथ वो भी शेयर करूँगी। अभी मेरे पास हल्दी फंक्शन वगैरह की वीडियो नहीं है, बहुत छोटी छोटी सी छोटी सी क्लिप फ़ोटोज़ हैं कुछ मेरे पास में, क्योंकि मैंने फ़ोन उठा ही नहीं पाया, मैं एक्चुअली बहुत बिजी थी हल्दी में। खुद भाभी लोगों का बहुत एक्टिवली रोल होता है, सो मैंने मैंने कोशिश की कि मैं जितनी भी हेल्प हो सके, मैं जितने इन्वॉल्व हो सकूँ शादी में, जितना मैं कर सकती हूँ मैंने उतना करने की कोशिश की। एंड होप आप सब भी <laughs> इसका हिस्सा बने। तो चलिए, thank you so much guys, bye bye, take care, अपना ध्यान रखिए।